प्रेन की बात कर रहे हैं, प्रेन से उपर बात करेंगी तो सबसे पहले बाल्डनेस, गंजापन, यह एक डिजीज देखने को मिल सकता है, चिक है? और इसे हम ट्रीट कर सकते हैं स्टेमसिल की हेल्प से, ब्लाइंडनेस, देखने को मिल सकती है, आइस से विजिबलेटी ना हो आइस से दिखे नहीं, प्रॉपर विजिबल ना हो, डेफनेस सुनने में प्रॉब्लम आ रही हो, यह कंडिशन हो सकती है, स्ट्रोक्स आते हैं बहुत सारे, ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजिरी होती है, लर्निंग डिफेक्ट्स, लर्न नहीं रहती हैं, काफी सारी चीज़े है तो वो डिफेक्ट्स, स्टेम सेल्स की वज़े से हो सकते हैं, या इल्जाइमर्स डिजीज, पार्किंसन्स डिजीज, ये नर्वस सिस्टम के डिजीज़े हैं, ये भी अकर हो सकते हैं स्टेम सेल्स की वज़े से, बिकॉस नियूरॉन्स क्या होते हैं, सिगनल नहीं ले पा तो उस condition में एक important चीज देखने को मिलेगे कि जो neurons हैं वो function नहीं कर पाएंगे और जब neurons अपना कार्य नहीं कर पा रही है, neurons अपने function perform नहीं कर पा रही हैं तो उस condition में disease होगी, vibrations देखने को मिलेगे, sense नहीं कर पाएंगे चीजों को बहुत easily तो वहाँ पर इस तारे के diseases हो सकते हैं, teeth missing, teeth, teeth बने नहीं, wound healing, जो भी जखम है वो कैसे heal हो रहे हैं, कैसे अच्छे से actual में skin आ रही है, वापसे skin बन रही है, bone marrow की transplantations, stem cell की help से हम करवा सकते हैं, and spinal cord की कोई injury हो, spinal bifida हो गया, या posterior चिद्र जो है, पश्च चिद्र जो है, वो close नहीं हो पाया, बन नहीं हो पाया, इस condition को हम treat कर सकते हैं, osteoarthritis, bones में arthritis disease को भी हम cure कर सकते हैं, use कर सकते हैं, stem cells therapy का, वहाँ पर भी, and rheumatoid arthritis भी हम cure कर सकते हैं, इसके अलावा, अगर मैं बात करूँ, तो amyotrophic lateral sclerosis जो होते हैं, sclerosis जैसे diseases को भी ठीक किया जा सकते हैं, myocardial infection को भी treat किया जा सकता है, and muscular dystrophy, muscles का proper function नहीं हो पाना, diabetes, pancreatic disease की वज़े से हो रही है, diabetes को हम cure कर सकते हैं, या cancers को भी treatment दिया जा सकता है, या Crohn's disease जो है, उसको भी properly, stem cells का use करके, हम ठीक कर सकते हैं, now, अब जब बात करते हैं, stem cell therapy for various diseases in India की, तो इसमें हम देखेंगे कि nervous system के diseases, intercellular, intracellular, molecular level पर, किसी भी level पर अगर होता है, तो उसको हम stem cell से treat कर सकते हैं, stem cell therapy दे सकते हैं, same respiratory system को भी हम किसी भी level पर हो रहा है, तो हम उसे stem cell से treat कर सकते हैं, same immune system की बात कर रहे हैं, spleen की बात कर रहे हैं, thymus gland की बात कर रहे हैं, वहाँ पर भी अगर changes होते हैं, तो उनको हम cure कर सकते हैं, reproductive development की भी चीज़ों को, काफी चीज़ों को हम cure करवा सकते हैं, stem cells की therapy रहे कर, इसके अलावा, cardiovascular और gastrointestinal, एक तो heart से related diseases and gastrointestinal, elementary के नाल, अहार नाल से related जो diseases होते हैं, उनको हम cure करा सकते हैं, और सबका आधार molecular, intracellular या intercellular हो सकता है, अंतरा कोशी की है, अंतर कोशी की है, या फिर molecular level को बोलते हो, आप molecules के अधार पर, आणवेकी के अधार पर हम देख सकते हैं, ठीक बात है, तो ये कुछ therapies हैं, जिनसे हमें treatment मिल सकता है, अब देखेंगे, कि एक human body है, इस human body की अगर मैं बात करूँ, तो इस human body में दो टाइप के nervous system देखने को मिलेंगे, ठीक है, एक nervous system है CNS, एक nervous system है PNS, central nervous system, PNS को बोलते हैं, peripheral nervous system, जब central nervous system की बात कर रहे हैं, तो central nervous system में हम देखेंगे, ये nervous system है, central nervous system से neural SC, blood SC and adipose SC, वो देखा जा रहा है, तो central nervous system में neural cells होंगे, neural stem cells होंगे, SC का मतलब क्या है, stem cells, तो neural stem cells की जब बात करते हूँ, तो neural stem cells को बनाया जाएगा, और neural stem cells को जब बनाया जाएगा, तो एक और चीज़ देखने को मिलेगी, कि neural stem cells से CNS बनाया जा सकता है, CSS का formation हो सकता है, अब देखूगे, यहाँ पर PNS, peripheral nervous system है, blood stem cells, adipose tissue की stem cells, यह सब बनवाय जा सकते हैं, और सब जाके multipotent stem cells को आगी जाकर बना रहे हैं, body cells की हम reprogramming भी करवा सकते हैं, और IPS में converge कर सकते हैं, pluripotent stem cells में converge कर सकते हैं, umbilical cord से भी हम stem cells लेकर embryonic stem cells बनवा सकते हैं, fertilized ovum जो हैं, उससे हम blastocyst बना सकते हैं, और blastocyst से भी हम embryonic stem cells निकाल सकते हैं, now multipotent stem cells से क्या-क्या हो सकता है, वो हम देख रहे हैं, different type की चीज़ों को देखा जा रहे हैं, muscles, बोल सकते हो, यहाँ पर बहुत सारे diseases को treat करने में help मिल रहे हैं, कैसे diseases को treat करने में, Alzheimer's disease को, plagues हो जाते हैं, plagues जैसे disease, Parkinson's disease को, demyelinated exons जो बनते हैं, उनको हम वापस से बना सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं, neuronal जो loss हो रहा हैं, उसको हम maintain कर सकते हैं, Huntington's disease को क्या और करवा सकते हैं, multiple sclerosis जो हो रहा है, उसको भी क्या और करवा सकते हैं, नौ, यहाँ देखेंगे, इस diagram को देखेंगे, जब हम, तो हमें और चीज़े, stem cell therapy के बारे में information देते हैं, mainly अगर यहाँ पर बात करें, तो diabetes हमें सब को पता है, दो type की होती हैं, type 1 diabetes, type 2 diabetes, type 2 diabetes जो है, जो type 2 diabetes है, उस stem cell therapy से benefit मिल सकता है, उस diabetes को, कैसे benefit मिलेगा, यह देखेंगे, आक्षुल में, 88% reduction of insulin requirement जो होता है, वो reduction हो जाता है, insulin नहीं बन पाता, तो हम बाहर से insulin बनवा सकते हैं, दे सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, पंक्रियास के जो cells है उनको boost कर सकते हैं या पंक्रियास के हम stem cells दे सकते हैं पंक्रियास को बनाने के लिए तक कि पिंक्रियास बन जाए एक बार तो beta cells भी बनेंगे और beta cells बनेंगे तो beta cells insulin produce भी करेंगे बिक बीचास वी वी पर काम है insulin produce करना and if insulin की मात्रा नहीं है, amount नहीं है तो उस condition में क्या होगा, diabetes हो जाएगी जिके maintain नहीं कर पारा glucose level तो हम insulin का वापस से अगर production कराएंगे तो diabetes को क्या और करवा सकते हैं stroke की बात करें तो जितने strokes हैं वहाँ पर हम actual में क्या और करवा सकते हैं कैसे क्या और करवा सकते हैं हम stem cells को दे सकते हैं या promote कर सकते हैं brain cell का regeneration या stem cell therapy के तुरू treatment करवा सकते हैं retinal diseases, retina की जो diseases होती हैं उससे भी stem cell को benefit मिलता है benefit मिलता है stem cell की health से retina diseases को treat किया जा सकता है leukemia से भी benefit मिलेगा क्योंकि bone marrow का disease होता है leukemia actual में बोल सकते हो blood cancer type का leukemia होता है और इस condition में भी हम bone marrow को अगर stem cell therapy दे दे treatment करवा दे तो उस condition में भी हम treatment करवा सकते हैं dementia condition होती है dementia condition को भी हम बाहर से stem cells देकर treat कर सकते हैं skin के लिए skin का formation करवा सकते हैं plus बात करेंगे cancers की तो cancers को भी हम stem cells देकर treat करवा सकते हैं या जो division हो रहा है fast division हो रहा है उसको रोकने के लिए हमेशा body में कुछ न कुछ chemicals, proteins, enzymes यह work करते हैं बाट इस condition में क्योंकि वहां या तो proteins नहीं होंगे या जो रोकने वाले chemicals हैं uncontrolled growth को वो रोक नहीं पाते हैं वो stop नहीं कर पाते हैं तो उस condition में हम ऐसे proteins दे सकते बहा से या stem cell therapy का कुछ treatment दे सकते हैं जिसकी वज़े से यह जो processes हैं यह stop हो जाएं और uncontrolled growth जो हो रहे हैं उसको reduce किया जा सकते हैं arthritis की बात कर रहे हूँ joint pains होते हैं arthritis में और arthritis में भी हम stem cell की therapies देकर treatment कर सकते हैं तो यह कुछ diseases हैं जिनको हम treat कर सकते हैं जब हम cardiovascular diseases की बात करते हैं heart से related diseases की बात करते हैं तो heart diseases में हमें एक और important चीज़ देखने को मलते हैं कि heart diseases में कई बार heart attacks आ जाते हैं या atherosclerosis जैसी condition होती है atherosclerosis में क्या होता है cholesterol arteries की जो wall है वहाँ पर deposit हो जाता है या हम बोल सकते हैं strokes आ जाते हैं heart attacks आ जाते हैं proper blood flow वहाँ तक पहुँच नहीं पाता है attacks बोलते हैं हम तो ये सारी चीज़े heart attacks से related या heart से related चीज़े हो सकते हैं हो सकते हैं heart की जो muscles और cardiac muscles और function करना बंद कर दे तो उस condition में भी हम heart muscles को cardiac muscles को stem cell के त्रूँ transplant करवा सकते हैं या हम कुछ ना कुछ therapy treatment दे के उसे सही कर सकते हैं उस condition में उसे ठीक कर पाएंगे AIDS जैसी conditions हैं मनद काफी सारे diseases ऐसे हैं जो इन therapies के चुछ treatment ले सकते हैं अगर ये diseases in therapies से treat हो गए तो simple है कि disease industry में एक boom आ जाएगा और disease industry या medical industry जो है उसमें एक boom आने की वज़े से क्या होगा काफी सारी चीज़े हैं जो हम sort out कर पाएंगे काफी सारे diseases को हम वहीं पे stop कर पाएंगे और काफी सारे persons की जो life है उसको हम save कर पाएंगे तो stem cells के काफी सारे users, applications हैं ये सारे applications stem cells की help से diseases को cure करने में हो सकते तो हम उनसे जाए stem cell therapy बोले जाए stem cell treatments, users बोले stem cells के या medical users बोलो या medicinal industry से related users बोलो बात एक ही है, ये सारे stem cells के action में advantages बता रहा है कि कैसे stem cells की help से diseases को क्या और किया जा सकते हैं सो आज हमने बढ़ा stem cells के types दो type के stem cells होते हैं on the basis of origin कैसे बन रहे हैं plus origin के साथ साथ source क्या हो सकता है कहां कहां से हम stem cells obtain कर सकते हैं stem cell का क्या function रहता है क्या role रहता है कहां कहां stem cells से actual में किस-किस type के cells बन सकते हैं कैसे differentiation होता है कैसे cell renewal हो रहा है कैसे cells वापस से बन रहे हैं ये सारी चीज़ अगर आप adult की बात करो तो adult में हमारे अंदर stem cell की property बहुत कम cells रखते हैं like skin cells में stem cell की property हो सकते बिकास ये regenerate कर जाते है regeneration की property उन में मिलेगी secondly, memory gland की cells में stem cell property हो सकते बिकास ये also grow करते हैं size में increase हो सकते हैं liver में stem cells की property हो सकते हैं बिकास उसमें भी regeneration power होते हैं जो होते हैं उन में काफी कम regeneration power होता है as compared to embryonic stem cells तो दोनों में काफी differences हैं कि embryonic stem cells और adult stem cells की capacity को जब हम compare करेंगे उनकी शमता को जब हम compare करते हैं तो काफी differences हमें देखने को वहाँ पर मिलेगी तो इस तरह से हम differences को observe कर सकते हैं और उनहीं differences पर work करके हम treatment भी कर सकते हैं तो treatment के लिए most probably adult stem cells को use नहीं किया जाता है embryonic stem cells, umbilical cord वाले जो हम save करवाते हैं ठीक है, clinical purposes में save करवाये जाते हैं वो नहीं को use किया जाता है किया जाना चाहिए because उनके अंदर ज़्यादा properties है growth easily है adults में growth, adult stem cells की growth इतनी नहीं होती है right तो ये था stem cells के उपर chapter thank you for watching you can take this screenshot as well आप screenshot ले सकते है इसका because ये पूरी summary बता रहा है कि कैसे stem cells को therapy में use किया जाता है